हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Gauss Jordan मेथड डिस्कस करने वाले हैं मैट्रिसेस चैप्टर का। तो जो Gauss jordan मेथड है हमारा, वो यूज़ होता है किसी भी मैट्रिक्स का इन्वर्स निकालने के लिए, ठीक है? तो इन्वर्स निकालने के लिए हमने अपनी पिछली वीडियो में एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में देखा था। तो जो Gauss jordan मेथड है ना, वो एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन के जस्ट सिमिलर है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। इसको रिप्रेजेंट करने का सिंबॉलिक थोड़ा डिफरेंस होता है, नहीं दोनों सेम है। तो पहली चीज़ it is use to find the inverse ठीक है। अब देखो एलिमेंट्री के बारे में पढ़ा था, उसके जस्ट सिमिलर है Gauss Jordan method Gauss Jordan method में मान लो कि हमारे पास कोई एक मैट्रिक्स है ए और वो होनी चाहिए non singular let A be a non singular matrix ठीक है। ए हमारे पास है तो इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है मैट्रिक्स हमारी ऐसे तो इसके साथ दो डॉट लगा के हम यहाँ पे आई और लिख देते हैं। ठीक है, अब देखो हम क्या करते हैं, जो हमारा एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन था, वहाँ पे हमारा होता था A equals to I A इस ए को कन्वर्ट करते थे आई में, और ये आई हमारा ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाता था ए इनवर्स में। ठीक है, ऐसा ही सेम इसमें करते हैं हम। इसमें जो इस ए को हम कन्वर्ट करेंगे आई में, और ये आई कन्वर्ट हो जाएगा हमारा ए इनवर्स में। ठीक है, लेकिन एक और चीज़ है कि अब elementary row transformation elementary transformation sorry वो रो भी हो सकता है कॉलम भी हो सकता है। तो एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन में हम रो और कॉलम दोनों लगा सकते थे, लेकिन जो Gauss jordan मेथड है, हम इसमें सिर्फ रो ऑपरेशंस का यूज़ करेंगे। सो यहाँ पे एक चीज़ नोट पॉइंट कर लो भी, only row operations are allowed. यहाँ पे कॉलम ऑपरेशन अलाउड नहीं है, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल देखते हैं, उससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखो एग्जाम्पल आपके सामने एक find the inverse of A आपको थ्री इंटू थ्री की एक स्क्वायर मैट्रिक्स दे रखी है यूजिंग Gauss jordan मेथड। तो सबसे पहले इसको जो अपना, इसकी जो फॉर्म है, ये ए डॉट डॉट आई की फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। तो ए मैट्रिक्स हमारी है यहाँ पे, तो देखो ए है हमारी two five zero zero one one minus one zero three, तो ये जो हमारी देखो इधर ए हो गई, इसके साथ जो डॉट चल रहे हैं हमारे, और इधर लिखी जाएगी आई। अब आई लिखी जाएगी सेम ऑर्डर की जो जो है ए का, तो ए थ्री क्रॉस थ्री का है तो आई भी थ्री क्रॉस थ्री की। One zero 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 one zero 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 one. Unit matrix में जो हमारे लीडिंग डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं वो होते हैं वन, ठीक है, इधर आ जाएगा वन, ठीक है। तो चलो अब देखते हैं। तो अब देखो हमें क्या करना है, इसको कन्वर्ट करना है आई में बाय रो ट्रांसफॉर्मेशन, और ये आई में कन्वर्ट करना है, और जो ट्रांसफॉर्मेशन जो ऑपरेशन यहाँ पे लगाएंगे वही यहाँ पे लगाएंगे। तो देखो सबसे पहले ये टू है, इसको लास्ट में कन्वर्ट कर देंगे वन में, ठीक है। उसके बाद आती है ज़ीरो, इसको ज़ीरो करना है। तो ज़ीरो करने के लिए चलो देखते हैं क्या करते हैं हम, इसको मल्टीप्लाई बाय करते हैं हम फाइव से, और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं टू से, और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो देखो R two tends to R two को मल्टीप्लाई किया टू से, और माइनस में कर देंगे फाइव आर वन, है ना। तो देखो अब इसका ऑपरेशन लगाते हैं यहाँ पे। तो देखो R two to R two minus five R one, तो आर वन तो हमारी सेम है, are to पे लगाना है तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पे वन मल्टीप्लाई टू होगा, माइनस में फाइव इंटू ज़ीरो होगा, फिर ज़ीरो माइनस में फाइव आर वन हमारा माइनस वन है तो ये प्लस का फाइव हो जाएगा हमारे यहाँ पे, ठीक है। फिर क्या हमारा देखो zero one three R three रहेगा हमारा सेम। यही सेम ऑपरेशन है जो ये हमें लगाना है इसमें, जो हमारी आई लिखी हुई है इसमें, तो सेम ऑपरेशन लगाते हैं यहाँ पे भी। तो आर वन में तो कोई चेंजमेंट है ही नहीं, one zero zero, R two है तो two R two minus five R one, तो minus five, two R two two आ जाएगा यहाँ पे, ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो वन। अब देखो इस ये कन्वर्ट हो जाएगा वन में इजीली, ज़ीरो ज़ीरो अब वन, इसको ज़ीरो में कन्वर्ट करते हैं तो ज़ीरो में क्या करते हैं इसको, आर थ्री है तो R three tends to two R three minus में are to कर देते हैं, तो ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा। तो देखो तो आर वन तो हमारी सेम है, are to भी हमारी सेम है, कोई चेंजमेंट नहीं होगा। आर थ्री में होगा तो R three two R three minus ये तो ज़ीरो आ जाएगा हमारा, फिर two R three two minus two zero, फिर इधर देखो थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस का फाइव होगा वन। फिर सेम ऑपरेशन हमें इधर भी लगाना है, तो देखो आर वन और are to तो रहेगा हमारा सेम, और आर थ्री में हमें ऑपरेशन लगाना है तो आर थ्री में देखो two R three minus R two, तो माइनस are to करेंगे तो प्लस का फाइव हो जाएगा इधर, इधर देखो two R three minus R two, minus का आर टू करेंगे माइनस का टू, क्योंकि दोनों केस में आर थ्री ज़ीरो है। इधर आर थ्री वन है तो इधर टू आ जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब देखो पीछे हमने यहाँ तक देख लिया था, अब आगे करते हैं। देखो ये वन जीरो जीरो जीरो, अब क्या करते हैं हम, इसको ज़ीरो बनाना है, इस, इस ये तो वन ही रहेगा, इसको ज़ीरो बनाना है और इसको ज़ीरो बनाना है, ठीक है, दोनों को ज़ीरो बनाना है। और ये इनको डिवाइड कर देंगे टू से, आर वन को आर टू को, तो इधर वन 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 बन जाएगा हमारा, तो आई में कन्वर्ट हो जाएगी। तो सबसे पहले क्या करते हैं, R one tends to R one plus R three कर देते हैं ताकि ये ज़ीरो बन जाए। तो R one tends to R one plus R three कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए अब आगे, तो two zero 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 two five और ये ज़ीरो ज़ीरो वन, और यही सेम इधर भी लगाएंगे। तो देखो R one plus R three होगा तो one plus five six, zero minus two minus two, zero two two, six minus two two, R two रहेगी हमारी सेम, आर थ्री रहेगी हमारी सेम, नो चेंज। अब देखो इस फाइव को ज़ीरो में कन्वर्ट करना है तो क्या करते हैं हम, R two tends to R two minus में फाइव आर थ्री, ठीक है। तो देखिए आगे ये आर वन तो हमारी सेम रहेगी, इधर कोई चेंज नहीं होगा, ज़ीरो, इधर भी नहीं होगा टू, इधर क्या हमारा ज़ीरो आ जाएगा, क्योंकि R two five, five minus में five R three, R three one है, फाइव माइनस फाइव ज़ीरो, और आर थ्री में कोई चेंजमेंट है नहीं हमारा। यहीं से हम इधर करते हैं तो six minus two two, R two में है तो माइनस फाइव आर टू की जगह आएगा माइनस फाइव इंटू फाइव, तो माइनस का ट्वेंटी फाइव एंड माइनस का फाइव, ये आ गया माइनस का थर्टी। अब देखो are to to है हमारा और माइनस का फाइव इंटू माइनस टू, तो फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस टू ट्वेल्व, और ये सब किसके आएंगे, प्लस के आएंगे, ठीक है। R two minus five R three, इधर इधर देखो आर टू हमारा ज़ीरो है इस केस में, तो ज़ीरो माइनस में five into two minus ten, और आर थ्री हमारा सेम है तो फाइव माइनस टू टू, ठीक है। अब देखो अब क्या बच रहा है हमारा, ये वन होना चाहिए, यहाँ पे वन होना चाहिए। तो क्या करते हैं, आर वन को डिवाइड कर देते हैं टू से और आर टू को डिवाइड कर देते हैं टू से, ठीक है। तो दोनों ऑपरेशन एक साथ लगा देते हैं। आर वन को R one divide by two कर दिया, multiply by one by two कर दिया, एंड जो आर टू है हमारा उसे भी टू से डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब देखो आगे, अब हमारा one zero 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 one zero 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 one बन चुका है, ठीक है। इधर देखो डिवाइड करेंगे आर वन को are to को टू से तो ये ऊपर बन जाएगा आर वन में थ्री माइनस वन वन, इधर बन जाएगा माइनस का फिफ्टीन सिक्स माइनस का फाइव और नीचे आर थ्री सेम रहेगा। तो ये हमारा पूरा कन्वर्ट हो चुका है आई में तो ये हो गया कन्वर्ट हमारा ए इनवर्स में। तो जो ए इनवर्स है हमारा, वो देखिए, वो आ चुका है हमारा equal three minus fifteen five minus one six minus two one minus five two के इक्वल। ठीक है तो ए इनवर्स की वैल्यू आ चुकी है। ये आपके लिए दो क्वेश्चंस हैं। लास्ट में ये आप वीडियो देखने के बाद Gauss jordan मेथड समझने के बाद एग्जाम्पल ट्राई करने के बाद ये दो एग्जाम्पल अलग से आप इनको ट्राई कर सकते हैं और ये आपके उनके आंसर्स हैं। यदि इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी क्यूरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ।